नमस्कार आप देख रही हैं चम्मल प्रभा मैं हूँ आपके साथ अंशु शर्मा और रूप करते हैं कुछ खास ख़बरों की तरब दोलपुर युवा नेता पूर्व प्रधान देविंद्र प्रताप सिंग जौदॉन के जनमदिन के अफसर पर विभिन सामजिक संगचनों द्वारा जनमदिन को धूमधाम से मिनाया गया जहां युवा कॉंग्रेस द्वारा सामाने चिकत साल्या में पलवित्रण किये गए वही मा रहने वाली सेवा समीती, मा पितामरा, भक्त मंजल, सिक समाज, वालमिकी समाज, राजपूत समाज, निशात समाज, अल्प संख्यक समाज, सहित, अनेक सामाजिक संगचनों द्व देविंद्र प्रताप सिंग जादौन का मदीना कॉलोनी आनंद नगर चंबल मूटर्ज, रीको और उनके घर जाकर लोगोंने माला विसाफा पहना कर समान किया गया, इस अफसर पर सभी का समान सिरमाथे रखते हुए देविंद्र प्रताप सिंग जादौन ने कहा कि चात लोगोंने विभिन माध्यमों से अपनी शुपकामनाएं भेजी है, उन्होंने कहा सदैव जरूरत मंदो की सेवा के लिए हमेशा ततपर है और ततपर रहेंगे, उनका जीवन नर सेवा, नारायन सेवा को समर्पित है, उसी को लेकर पिताजी के आदर्शों का अनुसरन करत रहूंगा? दौलपूर की जनताओं उनके परिवार हैं और उनके विश्वास पर हमेशा खराउतरने का प्रयास करूंगा और हमेशा सकरात्मक्सूर्ट के साथ जिले के विकास के लिए कारे करता रहूँगा, मेरा पूरा परिवार हमेशा इसके लिए ततपर रहेगा. जन खिलाडियों ने तंबाकू न खाने की शपत ली धोलपुर विश्व तंबाकू निशेद दिवस पर इंडियन रेट क्रॉस सोसाइटी धोलपुर द्वारा इंद्रा गांधी स्टेडियम धोलपुर में युवा खिलाडियों को तंबाकू उत्पादकों के सेवन नहीं करने क Red Cross Society के सचीद संजीव श्रवास्तर ने बताया कि विश्व तंबाकू निशेद दिवस पर युवा खिलाडियों को सिगरेट बीडी गुट का तंबाकू खाने से होने वाले कैंसर जैसी घातक बिमारियों के कारण देश में प्रतिवर्श हजारों लोग मौत के शिकार हो रहे हैं इनसे बचने के लिए धुम्रपान एवं तंबाकू के सेवन नहीं करने की सभी युवाओं ने परीजनों, मित्रों, रुष्टदारों एवं अपने पडोसी को इसके सेवन नहीं करने की शपतली इस अफसर पर Red Cross Society के नरेंद्र तोमर, प्रशिक्षक, दुशियन तत्य प्रदिमन परमार आधी खिलाडी मौझूद थे कुट्टा नहीं काएंगे और अपने मित्र परेजनों को भी काने से रोखेंगे आज इंडियन Red Cross Society द्वारा इंद्राइगादी स्टेडियम मर खिल रहे हमारे युवा खिलाडियों के लिए तमाकू निशेद दिवस के अफसर पर सपत गेंड समारों का आयुजन किया गया है हमारे युवा खिलाडियों ने आज सपत दी के वह समाकू का सेवन नहीं करेंगे धोलपुर में संपूर्ण राजव को तमबाकू मुक्त कराने हेतू सरकार द्वारा चलाए जा रहे तमबाकू निशेद दिवस के उपलक्ष में आम नागरिकों को तमबाकू निशेद दिवस पर शपत दिलाई गई समाजों प्योगी उत्पाद कार्य एवं समाज सेवा शिविर के नववे दिन राज्किय बालिकाओ उच्व म्याधमिक विध्याल है धोलपुर में सम्मानित शिक्षक फोरम राजस्थान शाखा धोलपुर द्वारा बालिकाओ को तंबाकू निशेत दिवस पर शपद सम्मानित शिक्षक फोरम के कोशा अध्यक्ष एवं मीजय प्रभारी भगवान सिंग मीना ने बताया कि जिले में तंबाकू मुक्त राजस्थान के लिए 31 मई 2022 को सुभ़ 11 बजे तंबाकू निशेत की शपद दलाई गई का आयोजन किया गया शिवर प्रभारी शालनी श्रवास्तव ने बालिकाओं को तंबाकू निशेत दिवस पर अपने अपने समुदाय एवं अभिभावकों को तंबाकू का सेवन नहीं करने के लिए प्रेरित किया इस अफसर पर सहयक शिवर प्रभारी समानित शिक्षक फ स्काउट वे गाइड जिला मुख्याले धोलपूर के तत्वावधान में जिला इस्थरिय कौशल विकास प्रशिक्षन शिविर राज के माध्यमिक विध्याले इंफेंट में 17 माई 2022 से संचालित किया जा रहा है। की इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स में बालक बालकाओं से क्लास में गतिविधी करवाई। इस अफसर पर अंतराश्री तंबाकू निशेद दिवस का जिला शिक्षा अधिकारी अर्विंद शर्मा की उपस्तिती में आयोजन किया गया और साथ ही जिला शिक्षा अधिकारी कास प्रशिक्षन शिवर में स्काउट गाईट के साथ साथ सभी बालक बालकाओं को अपने जीवन में तंबाकू मुक्त जीवन जीने के और प्रेरित किया। मामले में पुलिस को सफलता मिली है। उसकी बेटी की शादी फरवरी महीने में हुई थी शादी की बाद कुछ दिनों पहले उनकी बेटी घर आई थी वह सोला मई को सामान लेने के लिए बजार गई थी इस दौरान पांट से छे बदमाश उसकी बेटी को केनाप करके ले गई प्रभारी ने बताया कि मामला दरज होने के बाद पुलिस नाबालिक की तलाश कर रही थी सोमवार देर शाम पुलिस को नाबालिक के रेलवे स्टेशन पर होनी की सूषना मिली इस पर पुलिस मौके पर पहुँचिए और नाबालिक को धीटेन कर लिया खुश खबरी खुश खबरी खुश खबरी अब आपके शहर धोलपुर में रोटो इलेक्रिक्स प्राइविट लिमिटेड कंपनी के इलेक्ट्रिक इबाइक, इस्कूटी, इलोडर आ गया है हमारा पदा बालाजी मोटर्ज राजाखेडा रोड़ पर तंगावली मोड धोल पर इनक्वाइरी नंबर 809 977621 निवेदर सफीश दूबे एक बार सेवा का मौका जरूर दे नोट, रोइटो इलेक्ट्रिक्स प्राइविट लिमिटेड कंपनी की बाड़ी, भसेडी, सरमथुरा, सेपव, राजाखेडा, मनिया, मरेडा, बसेई नवाग, कंचलपर, आधी जगहों पर डीलर्शिप के लिए आप हमसे संपर्थ करे सतीश दूबे, कंपाक्ट नंबर, 96107-9879 धौलपुल का सबसे उतक्रश्ट शिक्षन संस्तान, AVM Convent School और Kids International Play School यहां है बहतर गुर्वत्तापुन शिक्षा, आधुनिक तक्नी, मजबूत इंफ्राइस्ट्रक्षर, शांदार प्लास्रूप, लाब्रेरी और सुसजित लैब अनुशासित वातावरण और स्काउट, NSS और NCC की सुवधा AVM Convent School के बल शिक्षा ही नहीं, बलकि बच्चों में संस्कार गड़ता है, संस्कार बांग प्रगतिशी इनुवेटर बच्चों के साथ, उनमें real world problem solve करने की शमता पैदा करता है With best faculties, CBSC Affiliated School, AVM Convent School and Kids International Play School, fully AC with a smart class, घंटागा रोल, थौलपू, अड्मिर्शन ओपन Gram Panchayet, देरी में हुआ, क्रिकेट टूनमेंट Gram Panchayet, देरी के गाउं, सियापुरा में क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया प्रतियोगिता का Final मुकाबला, सियापुरा और दुबाती के मध्ये खेला गया, Final में दुबाती टीम को विजई गुशुत किया गया जोसे ग्राम पंचायत सरपंच अशोक कुश्वाहा द्वारा 15,000 वे ट्रोफी देकर सम्मानित किया गया उपविजेता टीम सियापुरा को ट्रोफी देकर सम्मानित किया गया ग्राम पंचायत सरपंच अशोक कुश्वाहा ने कहा कि खेल को खेल की भावना से खेलना चाहिए जिससे बच्चों का शाररिक वैमानसिक विकास होता है। दोनो और आधे अधूरे एवं तूटे फूटे नाले को लेकर दू दिन पहले रविवार को विरूध प्रदशन किया था। पानी निकासी को लेकर सरवे किया। वार्ड बयालीस के पारशद ठाकुर रूकमपाल सिंग जौदो ने बताया कि नागरिकों की पानी निकासी की समस्या कई वर्ष पुरानी हैं जिसको लेकर कोई सुनवाई नहीं हो रही थी। इसी के चलते नागरिक परेशान थे और आगामी बारश के सीजन को देखते हुए भेभीत दिखाई दे रहे थे। ठाकुर रूकमपाल सिंग जादौन के कुछ वर्ष पार्ष और नगरपालिका के वाइस चेर्मेन एहमद जमाखां बाड़ी विधायक रासिंग मलिंगा से मिले और उन्होंने बताया कि वर्ष पार्ष गणों को लेकर नगरपालिका प्रशासन कोई कारवाही नहीं कर रह है ना ही समस्याओं का समाधान हो रहा है इसी के चलते वाडबासी परिशान है और उनसे बार-बार शिकायत कर रहे हैं जिसके चलते काम नहीं होने पर अब पार्ष गणों में भी असंतोष पनप रहा है इस पर विधायक मलिंगा ने तुरंत नगरपालिका के चेर्मेन प् प्रयास करें यदि फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो उन्हें बताएं वे खुद नगरपालिका के स्वायवत शासन विभाग से जुड़े उच अधिकारियों से बात करेंगे नागरिकों की समस्याओं का समय पर समाधान किया जाए और कोई भी वार्ट पार्ष पार्ष में समस्या लेकर आए तो उनकी सुनवाई होनी चाहिए इनका कहना है मेरे पां समंगलवार को सुबह कुछ वार्पार्शड़ों की लिखत में लेने नगरपार्शासन हल नहीं कर रही तो यह है भी कहा कि उनको बताए जिस से वैस समाधान जैपर से करवा सके बाड़ी से समवा दाता गरी इसे काम जारी होगा इससे नाप भी करवाई है और हमारे पास है जी मोदा जी हमारे उपस्तित है और मैं आसफास काम जल्दी से जल्दी हो जाएं इसे नाले के चक्र में एमेले शाब से दिश्वारे पार्शाज भी थे उन्होंने आशों से दिया था कि तुमारा नाला काई नाला बनेगा और कुछ परिशन है विजरु तनी है निस्वच काम होगा कोई बेदवाब नहीं करेंगे और चेर्मन के पास एपलीन लगाव क्या क्या काम है पार्शाज भी थे बोला नहीं और नाप करा दी उन्होंने आजी सुबह गएते हम साड़े साथ बजे और दस बजे करेंगे दस बजे नाप करा ले नाप के दिये यहाँ पर नाप चाली करते ही है उत्रिशना कावलीन कली नंबर तीन में श्री श्री एक हजाराथ पंच्मकी हनुमान मंदर धोलपुर की रियासत एवं परियतन स्थल शेरगड किला धोलपुर में एक जनवरी 2022 से अखंड तपस्या पर बैट रहे पंजित राम्टकाश शासरी को ठंडा शर्बत एवं जूस पिला कर उठाया गया इस उप्रांत मंदर महंत श्री श्री एक हजाराथ द्वारिक अदास महराज प्रभुजी ने बताया कि आज के घोर कल्योग रूपी पाप को नश्ट करने के लिए महराज ने अखंड तपस्या पर बैठने के लिए प्रण लिया है और यह प्रण द शहरा पर ही समाप्थ ह इस उप्रांत मंदर प्रांगण में भव्य विशाल भंडारी का आयोजन किया जाएगा जिसमें साधू संत महात्मा सन्यासी एवं ब्रामणों को प्रेम से भूजन कराया जाएगा पंचमुकी हनुमान मंदर परियतन स्थल पर मधर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजसा अनील भारदवाज फकर, बाबा ईश्वरी प्रसाश शर्मा, बबलू यादव, रावनवास राना, सोनू पंडित, दर्शना बाबा, बाबा भंडारी, आदी भक्त गण मौजूद रहे, अंत में मंदर सचीव काहना भगवान ने सभी भक्तों का अभार व्यक्त किया तबादलों से रोख सटी, राजसान के करमचारियों में खुशी की लहर, राजसान शिकशक संग एकिकरत के लंबे संघर्श के बाज राजसान सरकार ने करमचारियों के तबादलों से प्रतिबंद हचा दिया मंत्री परसादी लाल मीना वे गोविंदराम मेगोहाल से मुलाकात की। जन सुनवाई में मंत्रियों ने इस पश्ट कहा कि जल्धी तृतिय श्रेनी शिक्षकों का इस्तानतरण खुलेंगे। की सभी ने कहा कि तृतिय श्रेनी शिक्षकों के स्थानतरण अनिवारिय रूप से करेंगे। राजसान शिक्षक संग एकिकरत के प्रदेश अध्यक्ष गिराज शर्मा का कुशल ने तृत्व रंग लाया और राजसान सरकार ने शिक्षकों की मांग मानते हुए राजसान के सभी करमचारियों के तबादलों से प्रतिबंध हटा दिया। जिलों में राजसान के सभी करमचारियों में खुशी की लहर है और शिक्षकों वे करमचारियों ने मिठायां वितृत करते हुए अपनी खुशी का इजहार किया है। वेक्सिनेशन एवं रक्तिदान शिविरों का आयोजन का पत्थर साबत हुआ। यूवक ने शराब के नशे में साथी यूवक का गला रेत कर मडर कर दिया। दिनासपुर जिले के रहने वाले मरतक अनील, पुत्र, बुधारा, उम्र और सुनील कुमार दो दिन पहले ही मेडिकल कॉलेज में मजदूरी का काम करने आये थे। मजदूरों के ठेकेदार इबराहिम ने पूचताईश में बताया कि सोमवानात को दोनों मजदूर, सुनील और अनील ने शराब पी थी, इसके बाद पुरानी रंजश को लेकर दोनों जगडा करने लगे, उसने दोनों को खाना खिलाने के बाद एक कमरे में बंद कर दिया रात को सुनील ने कमरे में शीशत तोड़ दिया और साथी मजदूर अनील का गलारे दिया दूलपुर में बारश के दिनों में नाले एवं नालियों के गंदे पानी से लोगों को परिशानी ना आए इसलिए नगर परिशत सफापती खुश्बु सिंग ने अधिकारी एवं करमचारियों के साथ शहर के नालों की इस्तिती का जायजा लिया और अधिकारी करमचारियों एवं ठेकेदार को सक्त हिदाय दी बारश से पूरवन अगर परीशद ने नालों की सफाई करवाने के लिए निर्देश जारी किये आदेश की पालना करने के लिए ठेकेदार दुआरा नालों की सफाई करवाने की प्रक्रियाश शुरू कर दी है और ठेकेदार दुआरा शहर में जहां जहां नाले इस्थित हैं उनकी सफाई करवाई जा रही है वहीं नाले सफाई में कुछ खामियों की शुकायत सभापती खुश्बू सिंग को मिली है तो वे तुरंत अधिकारी एवं करमचारियों के साथ मौके पर पहुँची और नाले सफाई की वस्तु इस्तिती की जानकारी ली सिंग ने कहा कि कारिय लापरवाही बिल्कुल बरदाश नहीं की जाएगी इस मौके पर आयुक्त लजपाल सिंग जेई एन आशीश सिंग मेट सहिर्थ ठेकदार मौजूद रहे व्यवसाई से कमीशन नहीं मिलने से नाराज होकर अने साथियों के साथ मिलकर रंगदारी मांगने की साज़ श्रची थी पुलस अधिशक नाराइन टोगस ने बताया कि 27 मई को हाड़वेर व्यवसाई अशुक कुमार मित्तल पुत्र वासदेव प्रसाद मित्तल ने एक बाड़ी कुत्वाली थाना पर बदमाशो द्वारा चुठी और मुबाइल फोन से 5 लाक रुपे की रंगदारी मांगने का मामला दर्श कराया था चुठी में धमकी दी थी कि तेरे पुत्र को मारने के लिए सुपारी दी गई है अगर 5 लाक रुपे नहीं दिये तो व्यापारी एवं उसके पुत्र को जान से मार दिया जाएगा स्पी ने बताया कि मामले की गंभीरता को देखते हुए बाड़ी कुत्वाली थाना पुलस और साइबर सेल के मदद से संदिग्द मुबाइल धारक का नाम पता और लोकेशन प्राप की गई सिम धारक इकरार खां उर्फ डल्ला को जैपुर से दस्तायाब कर उसके साथ काम करने वाले जाविद खां पुत्र राज मोहमद निवासी तकिया शौक नयाबास गुमट बाड़ी से पूश्टाच करने पर जाविद खाने बताया कि इकरार खां उर्फ डल्ला करीब साथ पहले हमारे साथ काम करता था और उसका हिसाब किताब मेरे पास ही रहता था इकरार उर्फ डल्ला ने घटना में प्रयोक्तुस्सिम को अवैद कारे करने के लिए मुझे दे गया और कहा कि मैं काम धंदे के लिए जैपर जा रहा हूं और मेरे पर कोई शक भी नहीं करेगा और मैंने उसकी नाम की सिम अपने पास रख ली जब से ही उक्तुस्सिम को कभी-कभी उपयोग में ले लेता हूं मैं करीब 15 साल से लकडी फरनीशर का काम करता रहा हूं जब से ही व्यापारी अशोकुमार मितल की दुकान से ग्राहकों को कमीशन पर लकडी का सामान दिला कर ब पुटी रकम एठनी की योजना बनाई और 24 मही को पड़ोसी तोसब से कमीशन का लालच दे कर एक रंगदारी बावध धम की भरी चिठी लिखवाई जिसमें पुलिस को गुमरहा करने के लिए बार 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 बाबु महराज की जय लिखा S.P. ने बताया कि चिठी को व्यापारी के दुकान के शटर के नीचे आरोपी जावेद द्वारा जाली इसके बाद व्यापारी द्वारा पुलिस को सूचना देने पर व्यापारी के साथ पुलिस साधा वस्तरों में घूमते हुए देख लिया S.P. ने बताया कि आरोपी जावेद ने सिम और मोबाइल को तोड़ कर फेक दिया और बाडी से फरार हो गया S.P. ने बताया कि पुलिस टीमों द्वारा आरोपी गंड जावेद खां पुत्रु राज मोहमद निवासी तकिया चौक नयावास गुमट बाडी इकरार खां और फडला और तोसफ खां को गिरफतार किया गया है S.P. ने बताया कि घटना में प्रयोक्त मोबाइल का बिल टूटा मोबाइल टूटी सिम को बरामत किये गए हैं आरोपियों से पूशता च्वे अनुसंधान कराया जा रहा है बाडी में विश्व तंबाकू निशेत दिवस के अवसर पर नगरपाले का प्रांगड में समस्त करमचारियों को खंड कारिकरम प्रबंदग देवानंद ने शपत दलाई गई से बचाने में योगदान करूँगा इस मौके पर खंड कारिकरम प्रबंदग देवानंद होतम सिंग बीसी एमो कारा राल्य है पालिका के कनिष्ट सहायक, सुनील यादव, सुमित्तवारी, जोगिंद्रु मीना, तपेश बिधूरी, शिवशंकर पजोरी, गोविंद यादव, मनु बिधूरी, अमिश शुकला, नीलम, राधा, राजकुमार, कोली, नत्थी खां, ओंप्रकाश कुश्वाहा, रामवत हुई है, बताया जा रहा है कि हरी बाबु दो दिन पूरविर अविवार को, इटो से भरे ट्रेक्टर च्रोली को, किसी पांटी के यहां खाली करने जा रहा था, इसी दोरान अलीगर मोड के पास सडक पर आई, दोची ने हरी बाबु की जान लेली, दोची के चलते ट्रेक पी उपचार दिया गया, लेकिन सोमवार की रातरी को हरी बाबु का ने धन हो गया, जिसके शफ को परीजन और ग्रामीन बाडी हस्पताल लेकर आए, जहां आज पोस्ट मौचम कराया है, घटना को लेकर कंचनपुर थाने में तहरीर दी है, उम्री गाउन वासी सुरेंद कर रहा था, अब हरी बाबु की मौत के बाद बेटी का परिवार और उसकी पतनी सदमे में है, ऐसे में पीडित परिवार को आर्थिक सहियोग की जरूरत है, इसी के चलते पोस्ट मौटम कराया है और पुलिस में तहरीर दी है, बाडी से समवाद दाता राचु शर्मा की ब जो गमटके किम टेक्टर को चलाता था उसमें इटे बरके जा रही थी दोंच आया तो बहुंच एक टेक्टर आंगे तो इसकी जो इसकी नस्य बेस्ट होगे ही, भष्ट बेस्टोर ने के बद दॉल्फु लाए, बद आगा ले गे पर आगए और आग को आगे आगे, आग बाड़ी उपखन के कंचनपुर थाना शेत्र के एक गाउं में विवाहिता से कट्टे की नोक पर दुशकर्म करने का मामला सामने आया है जुसको लेकर विवाहिता ने कंचनपुर थाने में तहरीर दी है पीड़िता का आरोप है कि अब आरोपी उससे और उसके बच्चों को जान से मारने और चंबल में फेकने की धमकी दे रहा है कंचनपुर थाना शेतर के गाउं निवासी विवाहिता ने आरोप लगाया है कि 23 माई को सुभा 9 से 10 बजे के बीच वह गाउं से अपने पती के साथ कंचनपुर चौराहे पर आई और बाड़ी के लिए किसी साधन का इंतिजार कर रही थी इसी धूरान बाड़ी के बाड़ी से सामान लाने की बात कही इस पर आरोपी ने उसको बातों में लगाकर बाड़ी पर बिचाया और बाड़ी छोड़ने की बात कही लेकिन बाड़ी आने से पूर्व हंसई गाउं के रस्ते पर उसने बाई को मोड लिया जब उन्होंने पूछा तो बताया कि बाड़ी के बाजार के लिए गाउं से सीधा रस्ता गया है बाद में आरोपी उनको जंगलों मिले गया जहां बातों में उलजा कर पती को जबरन शराप पिलाई और उसके अचेत होने पर आरोपी रामदीन ने विवाहिता से संभोग करने की बात कही जब उसने मना किया तो कटे की नोग पर धमकी दे कर जबरन दुश्कर्म की घटना को इंजाम दिया घटना के बाद वे अपने पती के साथ गाउं पहुची और अपने देवर को पूरे मामले की जानकारी दी इस पर देवर ने जब आरोपी रामदीन से फोन पर बात की तो है जगडे पर उतारू हो गया और दुश्कर्म के मामले में कोई कारवाही करने या किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी देश पर पुरा परिवार बहभीत हो गया जिसके चलते वे चार दन तहरीर नहीं दे सके अब 28 महीं को कंचनपुर थाने में तहरीर दी है पुलिस पर दुश्कर्म को नाम है राजमर को लड़का आए जवर्जस की ते गाड़ी पर बैठा रहे हो गया थी हां सही के मोड़के उन्हें अब दार के आई हमारे पती है और जंगल में जाने बलाकात की आया हमारों बलाकात की आया तो बलाकात करके काकितनी जाने हम बाड़ी इस उलते ही बाड़ी से ढ़ा है, घर आएं हम घर आएं हम पोने जो देवरा सनाई अबने जी देवरास बोलों करके पाड़ा नहीं तेरे बच्चा को उत्चा मिलाओं हमारे बलाके मडतु इस आना हम में पर देवर्ट करने हमाए जब काड़ा कितनी आं जिनम्यल्म जब बाडी मिराज के उच प्राथमेक विध्याले खोरपुरा से प्रधाना अध्यापक पत से सीवा निर्वित हुए बच्चु सिंग मीना का विध्याले स्टाफ वे ग्रामीनों ने माला विसाफा पहना कर भाव भीनी विदाई दी इस मौके पर विध्याले स्टाफ ने उनके कार्यकाल की प्रशनसा करते हुए कहा कि प्रधाना अध्यापक पत पर रहते हुए बच्चो सिंग मीना ने नकेवल विध्याले के विकास में एहम भूमेका निभाई बलकि उनके इस्थाना तरण पर ग्रामीनों समेत स्टाफ ने ब्रजबूशन मीना चंदरबोहन सत्यनानायन मीना मुनेंधर व्यास जूतिश्वर सुनिता मीना सुजाता शर्मा राजबीर सिंग मीना एवं चंदरश्रेकर चंदरबोहन पाराशOR सदैव बडी संख्या में खोरपूरा निवसी मौजूद थे बाड़ी से राजु शर्मा के लिए पूपट